Hey guys, welcome to Embibe. I hope you all are doing great. This is Surabhi Gangwar, your mathematics expert. और आज हम करने वाले हैं एक बहुत ही अमेजिंग चैप्टर जिसका हमारी रियल लाइफ में बहुत एप्लीकेशन है। आजकल जब हम शॉपिंग के लिए जाते हैं या कहीं से कुछ चीज़ परचेस करते हैं तो हमें हमेशा एक टर्म बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, that is discount. तो आज हम वो discount चैप्टर करने वाले हैं। ओके, सो discount discount जो टॉपिक है वो पूरा का पूरा अच्छे से समझेंगे। So let's start today's session. आपको बहुत अच्छे से मैं कुछ खास बातें बता देती हूँ। अगर अभी तक आपने embibe की साइट और इसकी ऐप को एक्सप्लोर नहीं किया है तो उसको जल्दी से एक्सप्लोर करो, क्योंकि यहाँ पे आपके पढ़ने के लिए बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है, बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं, उनके सोल्यूशंस अवेलेबल हैं, सब कुछ कंप्लीटली फ्री एक्सेसिबल है आपके लिए। ओके, तो इसको जरूर एक बार देखें, समझें, ठीक है। दूसरी खास बात, join our Telegram channel by using this link और by using this Q R code, so that आपको सारे सेशंस की नोटिफिकेशन मिलती रहे, आपका कोई भी सेशन मिस ना हो। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ और स्टार्ट करते हैं। Chapter name is Comparing Quantities and उसका टॉपिक है डिस्काउंट्स। तो आज हम डिस्काउंट्स को अच्छे से समझेंगे। Okay, so the mark price is reduced when the discount is applied. जो हमारा मार्क प्राइस है वो रिड्यूस हो जाता है, that is कम हो जाता है जब discount उस पर अप्लाई होता है। हम कई बार ऐसा करते हैं, शॉपिंग के लिए जाते हैं और देखते हैं कि भाई इसका मार्क प्राइस तो कुछ और है और हमें मिल इतने में रहा है। शॉपकीपर बोलते हैं कि आपको हमने कुछ discount दिया। Then how to find the discount amount, या हम कह सकते हैं that how to calculate the discount percentage. दोनों अब हम समझने वाले हैं आज के इस लेक्चर में। चलो मूव करते हैं, एक सिंपल uh, सा एक टॉपिक, uh, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। दैट uh, सबसे पहले तो ये शूज हैं, लेट सपोज ये परचेस करने गए, इसका कुछ मार्क प्राइस था। तो सबसे पहले एक ये बात समझते हैं, the discount is always given on the mark price. जो आपका discount है वो हमेशा मार्क प्राइस पे दिया जाता है। क्लिक ऑन द शूज, अगर हम शू पे क्लिक करें तो हमें पता चल रहा है कि इसका जो मार्क प्राइस है वो थाउजेंड है, इसका जो सेलिंग प्राइस है वो एट हंड्रेड है। मतलब उस पे जो प्राइस मार्क्ड है वो हजार रुपए है, लेकिन आपने शॉपकीपर को जो दिए वो सिर्फ एट सौ रुपए, आठ सौ रुपए दिए, एट सौ रुपए, सिर्फ आठ सौ रुपए दिए, that is eight hundred rupees. तो आपको कितना discount मिला? तो अगर आपसे कोई पूछे कि आपको इस पे कितना, कितने रुपए का discount मिला, तो discount निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, mark price minus selling price. जो उसका मार्क प्राइस है उसमें से उसका सेलिंग प्राइस सब्ट्रैक्ट कर दो। तो मार्क प्राइस थाउजेंड था, सेलिंग प्राइस एट हंड्रेड था, that is आपको discount मिला दो सौ रुपए का।
ठीक है, अब ये दो सौ रुपए तो अमाउंट था। अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये दो सौ रुपए कितना परसेंटेज है, ठीक है, ये दो सौ रुपए कितना परसेंटेज है, तो अब हम इसको समझते हैं। तो एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। On the mark price of rupees thousand the discount is rupees two hundred, then how much the discount on the mark price of rupees hundred. कहता है कि जब आपने हजार रुपए की चीज ली तो आपको दो सौ रुपए का DISCOUNT मिला, अब जब आप सौ रुपए की चीज लोगे तो आपको कितने रुपए का DISCOUNT मिलेगा, यही तो कह रहा है। चलो समझते हैं। हजार रुपए की चीज पे दो सौ रुपए का DISCOUNT मिला, ठीक है, तो हमें निकालना पड़ेगा परसेंटेज, कितना परसेंट का DISCOUNT मिला। तो परसेंटेज को कैलकुलेट करने के लिए हमें निकालना पड़ेगा कि ये जो दो सौ है ये हजार रुपए का कितना परसेंटेज है। That means two hundred divided by thousand, क्योंकि हजार रुपए का है, और परसेंटेज के लिए हंड्रेड, और हम इसको ऐसे मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमें यहां से पता चलेगा कि एक्चुअल में ये इसका ट्वेंटी परसेंट है, मतलब ये जो टू हंड्रेड है ये एक्चुअल में ट्वेंटी परसेंट है थाउजेंड रुपीज का। ये जो टू हंड्रेड है ये ट्वेंटी परसेंट है थाउजेंड रुपीज का। अब कह रहा है कि जब आप सौ रुपए की चीज खरीदने जाओगे तो आपको कितने रुपए का कितना DISCOUNT मिलेगा। तो अब कहता है कि ट्वेंटी परसेंट ही आपको निकालना पड़ेगा हंड्रेड रुपीज पे, तो हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट निकाल दो, हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट निकाल दो तो आएगा ट्वेंटी रुपीज। तो जब आप सौ रुपए की चीज खरीदने जाओगे तो आपको बीस रुपए का DISCOUNT मिलेगा। जब आप, जब आपने हजार की खरीदी आपको दो सौ का DISCOUNT मिला। उसी परसेंटेज के अकॉर्डिंग जब आप सौ रुपए की चीज खरीदोगे तो आपको बीस रुपए का DISCOUNT मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे DISCount परसेंटेज ट्वेंटी परसेंट थी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ साथ एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। Estimating the amount of discount given as percentage. पिछली बार हमने पढ़ा, पिछले क्वेश्चन में हमने समझा कि परसेंटेज कैसे निकालेंगे। अब कहता है कि amount of discount given as a percentage, कि अब हमें अमाउंट निकालना है, परसेंटेज दी जाएगी। लेट सपोज आप कुछ ग्रोसरीज या कुछ शॉपिंग करने गए, आपने देखा कि बिल बना है और एस्टिमेट करना है, हमें कुछ अप्रोक्सीमेट वैल्यू तक निकालनी है वैल्यू। ठीक है, अप्रोक्सीमेट दैट मीन्स हम कैलकुलेशन को इजी करने के लिए कुछ आ, हम उसको ये इस डेसिमल को या इस नंबर को टेंस प्लेसेस तक, टेंस डेसिमल के बाद हट, डेसिमल हटा के उसको टेंस प्लेसेस तक कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो टोटल बिल 477.8 है, DISCount 15 परसेंटेज है, परसेंट है। Estimate the amount on the bill. सबसे पहले हम क्या करेंगे, what is the estimated amount after rounding off the bill, हम इसको राउंड ऑफ करेंगे। ठीक है, to the nearest tens of it, उसके नियरेस्ट टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे, नियरेस्ट टेंस तक राउंड ऑफ करेंगे। तो आप मुझे बताओ 477.80 इसमें से किसके नियरेस्ट है?
480 और 470, ऑब्वियसली 480 के, ठीक है। तो 480 अब हम कंसीडर करेंगे उस अमाउंट को, हम ऐसा एज्यूम करेंगे क्योंकि हमने राउंड ऑफ किया, हमें अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है। तो 480 का अब हमें निकालना है 15 परसेंटेज, 480 का हमें निकालना है 15%। तो उसके दो तरीके हैं, या तो हम 10% निकाल दें और 5% निकाल दें, या फिर हम डायरेक्टली 15% निकाल दें। तो हम पहले 480 का 10% निकालेंगे और उसी के साथ साथ हम उसी का 5% निकाल देंगे और दोनों को ऐड कर देंगे, तो हमारा निकल के आ जाएगा अमाउंट। या फिर हम 480 का डायरेक्टली 15% भी निकाल सकते हैं, दोनों से सेम ही आंसर आने वाला है। तो क्योंकि जब आप 480 का 10% निकालोगे तो आप देखोगे कि आपको मिल रहा है 48 रुपीज, और वहीं जब आप उसका 5% निकालने जाओगे तो वो 10% का ऑब्वियसली जस्ट हाफ हो जाएगा। That means जब आप 5% निकालोगे 480 का तो वो 10% का हाफ हो जाएगा, that is 24। और जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा 72 रुपीज। सिमिलरली जब आप डायरेक्टली 15% भी निकालते हो तो आपको जो आंसर यहाँ पे मिलने वाला है वो 72 ही मिलेगा। तो चाहे आप ब्रेक करके निकालो या अलग से निकालो, ठीक है। अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि शॉप्स में ऐसा लिखा होता है that 10% plus 5% discount, ठीक है। कई बार आपने देखा होगा कि शॉप्स में ऐसा मेंशन होता है that 10% plus 5% discount, ठीक है। तो उसका ये बिल्कुल मतलब नहीं होता कि ये 15% है, ठीक है। उसका मतलब होता है कि आप 10% लगाओ, उसके बाद जो अमाउंट आएगा उस पे हमें 5% मिलेगा। ये तो हम क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इस तरह से उसे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, 10% on 480 is 48 rupees, 5% on 480 is 24 rupees, और दोनों को हम ऐड कर देंगे, we will be getting 72 rupees. Okay, हमें 72 रुपीज यहाँ पे मिल रहा है DISCOUNT का, ठीक है। तो अब हमने इस 72 को भी राउंड ऑफ किया 70 तक और 480 से 70 को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो हमें 410 रुपए उसे पे करने पड़ेंगे, जो हमारा बिल बनेगा 410 का बनेगा, ठीक है। चलो अब हम सॉल्व करते हैं एक क्वेश्चन जो कि आपसे कह रहा है कि connect the bubbles to create suitable connections between them based on the discount amount when the discount is given in percentage. इस बार अमाउंट से कनेक्ट करना है, तो जब हम यहाँ पे देख रहे हैं तो आपको कह रहा है 20% DISCOUNT ऑन 220, तो 220 पे आपको लगा देना है 20% का DISCOUNT, तो आपको मिलेगा 44 रुपीज। फिर साथ साथ आपको 240 पे लगा देना है 15% का DISCOUNT, तो आप जब इसे सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा थर्टी सिक्स रुपीज। मतलब फिफ्टीन परसेंट वाला जो है उसमें थर्टी सिक्स आ रहा है और ट्वेंटी परसेंट वाले में कितना आ रहा है, फोर्टी फोर रुपीज आ रहा है। ठीक है, तो let's submit this and here we go, correct answer आ गए हैं हमारे इस क्वेश्चन के। चलो इसी के साथ साथ हम लोग एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं आपके लिए। Mark the corresponding match of the given price and the estimated selling price based on the given discount. हमें एक एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस इसका बताना है, मतलब अप्रोक्सीमेट बताना है। तो 15% on the, on the bill of 276.68 हम इसे राउंड ऑफ करेंगे, तो इसका राउंड ऑफ कर लेंगे 270, 280 बन जाएगा। 280 का 15% निकालेंगे, 280 का 15% निकालेंगे तो 280 का 15% जब हम निकालते हैं तो हमें यहाँ पे कितना निकल के आ रहा है, 42 रुपीज। That means 280, अब हमें कितना सेलिंग प्राइस उसका निकलेगा, 280 माइनस 42, that means 238 rupees. यानी कि इसके लिए क्यू हो गया। आप कह रहा है 12% ऑन 147, 12% ऑन 187 जब हम करेंगे तो 12% ऑफ 187 करेंगे तो 12% ऑफ 187 जब हम कर, 147, सॉरी, 147 को भी हम अप्रोक्सीमेट नियरेस्ट टेंस प्लेसेस तक डालेंगे तो ये आ जाएगा, अ, 150, ठीक, ठीक है, नियरेस्ट टेंस, अ, तक लेके जाएंगे तो 150 और यहाँ पे 100, तो यहां से मेरा निकल के आ जाएगा एटीन, एटीन रुपीज। तो हमें कितना पे करना पड़ेगा, यहाँ पे मेरे पास निकल के आ रहा है 150 माइनस 18, और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो we will be getting 132 rupees. तो इसके लिए आ रहा है एस, यानी कि हमारा जो आंसर है वो ए के लिए क्यू और बी के लिए S. Let's submit this and this is the right answer for this question. Very simple and very easy. Here we go with the solution also. तो जो पहला पार्ट है उसमें हम 10% एंड 5% निकाल के दोनों को ऐड करके भी कर सकते हैं, सेम बात है। एंड सेकेंड वाले में भी हम 10% एंड 2% करके भी कर सकते हैं। 10% एंड 2% करके जब हम करेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा, क्योंकि 10% तो डायरेक्टली आप निकाल सकते हो, 15 रुपीज हो जाएगा, और 2% मतलब 15 का कितना निकल के आ जाएगा, 1/5, that is 3। दोनों को ऐड करेंगे 18 और सब्ट्रैक्ट कर देंगे 132। ठीक है, तो ये था आपका discount का पार्ट। इस तरह से हम discount को सॉल्व करते हैं। तो आप कभी भी आगे से जब आप शॉपिंग के लिए जाएंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि कैसे हमें कैलकुलेट करना है अमाउंट को। The Discount is the reduction on the mark price, ठीक है। The discount is always given on the mark price. Discount is equals to mark price minus selling price. X percent discount on the mark price, तो अमाउंट ऑफ द discount हो जाएगा X divided by 100 into mark price. अब इसी एक फॉर्मूले से हम मार्क प्राइस भी कैलकुलेट कर सकते हैं और हम discount अमाउंट भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। ये एक फॉर्मूला हो गया आपके लिए, ठीक है। तो ये तो था हमारा आज का सेशन। आई होप आपको पूरा का पूरा पार्ट समझ आया होगा, है ना। तो आप हमेशा ये देख सकते हो कि किस तरह से आपको discount कैलकुलेट करनी है, किस तरह से आपको मार्क प्राइस निकालना है, किस तरह से आप, सॉरी मार्क प्राइस तो दिया होगा, किस तरह से आपको सेलिंग प्राइस निकालना है, सब कुछ आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से अमाउंट ऑफ discount निकाल सकते हैं और discount is equal to mark price minus selling price होता है। तो अगर आपको सेलिंग प्राइस निकालना है तो आप यहाँ से selling price mark price minus discount करके निकाल सकते हो, ठीक है। चलो आज का सेशन आई होप आपको समझ आया होगा। Embibe की साइट और इसकी ऐप को जरूर एक्सप्लोर करें, जहां पे आपके पढ़ने के लिए बहुत सारा मटेरियल, बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, सब कुछ कंप्लीटली फ्री है। दूसरी खास बात, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें जहां से आपको सारे सेशंस की अपडेट मिलती रहेगी, कोई भी सेशन आपका मिस नहीं होगा। आज का सेशन इसी के साथ खत्म करते हैं। I hope you guys enjoyed today's session. Bye bye everybody, take care, stay safe and keep imbibing.